तो hey guys, Hardik Mishra this side, welcome back to my YouTube channel. और इस वीडियो में C M A वाले बच्चों से बात करने वाला हूं कि तुम लोगों की ओरल और पोस्टल कोचिंग के बारे में तुम लोग पूछ रहे थे, भैया अंतर क्या है दोनों में, डिफरेंस क्या है, इसके ऊपर एक वीडियो बना के हमको समझा दो कि होता क्या है ये ओरल एंड पोस्टल। तो बेसिकली रजिस्ट्रेशन करने जब आप जाओगे C M A course के लिए तो आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे वहां पर, whether you can go for oral and you can go for postal. Meaning बड़ा सिंपल है और दोनों में अंतर भी एकदम थिन लाइन डिफरेंस है, ठीक है। और तुमको डिपेंड करता है, तुमको अपने चैप्टर में, मैं पहले बता दे रहा हूं, ये सब चीजें बताने के बाद तुम कमेंट सेक्शन में से डाउट नहीं पूछना। क्यों नहीं पूछना? क्योंकि तुम अपने चैप्टर में विजिट करना, अगर तुम्हारे शहर में चैप्टर है तो, चैप्टर नहीं है तो हंड्रेड परसेंट तुम पोस्टल कोचिंग कर रहे हो। क्यों? क्योंकि भाई चैप्टर जाके ही तुमको ओरल कोचिंग की रजिस्ट्रेशन या ओरल अगर रजिस्ट्रेशन करा रहे हो तो चैप्टर नियर बाय होना चाहिए, नहीं तो संकट में हो, ठीक है। तो देखो मैं बता दूं, सबसे पहले पोस्टल कोचिंग मतलब होता है कि अगर तुम ये चूज करोगे तुम्हारा study material online through courier आ जाएगा। ओरल कोचिंग में बड़ा सिंपल है, तुम अपने नियरेस्ट चैप्टर में जाके ही वहां रजिस्ट्रेशन करवाओ और तुरंत इमीडिएट बेसिस पे बुक्स उठा के घर ले आओ, ठीक है। या फिर अगर ऑनलाइन भी करवा रहे हो तो तुमको फिर अपना वो रिसिप्ट लेके चैप्टर जाना पड़ेगा, तुमको तुरंत बुक मिल जाएगी तुरंत। तो अगर चैप्टर तुम्हारे घर के पास है तो तुम ओरल कोचिंग कराओगे, अगर तुम्हारे शहर में ही चैप्टर नहीं है तो पोस्टल ही कराना पड़ेगा बेटा, ओरल नहीं करवा सकते, ठीक है। फिर उसके बाद यहां पर जो ओरल कोचिंग है वहां पर तुम लोगों की कोचिंग फ्री में प्रोवाइड की जाती है, तुमको इंस्टीट्यूट खुद ही फैकल्टीज को बुलाती है और तुमको कोचिंग दे दी जाती है। और उसके बाद एक टेस्ट होता है, वो टेस्ट तुमको क्लियर करना होता है, अटेंडेंस भी लगती है, ये सारी चीजें रूल्स एंड रेगुलेशन इंस्टीट्यूट के प्रोस्पेक्टस में लिखा हुआ है कि तुम्हारी अटेंडेंस भी लगेगी, तुमको क्लासेस अटेंड करनी है, उसके बाद तुमको टेस्ट भी देना है ओरल कोचिंग में। पोस्टल कोचिंग में कुछ नहीं, तुमको घर में बैठ के आराम से जहां से ट्यूशन लेके, जिधर से कोचिंग लेके पढ़ना है पढ़ो, सेल्फ स्टडी करना है करो, सारी चीजें तुम खुद करो। लेकिन institute postal test papers release करती है टाइम टू टाइम। अगर तुम्हारे टर्म के लिए पोस्टल टेस्ट पेपर इशू हुआ है, अगर तुम्हारे टर्म के लिए, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अभी कोविड के टाइम पे इंस्टीट्यूट ने ये रूल को हटाया है कि पोस्टल टेस्ट पेपर अभी के दौरान पे आपको नहीं सेंड करना है because of Covid, कि सारी सर्विसेज बंद थी एंड ऑल सारी चीजें इस वजह से, ठीक है। तो यहां पर तुमको ये एक क्या बोलते हैं बस काम करना होगा कि अगर तुम पोस्टल कोचिंग ले रहे हो तुम आराम से जिधर से तुमको पढ़ना है पढ़ो, कोई भी क्लासेस अटेंड नहीं करनी, कोई भी अटेंडेंस कंपलसरी नहीं है, तुमको अपनी सेल्फ स्टडी करना है सेल्फ स्टडी करो, और उसके बाद तुमको पोस्टल टेस्ट पेपर बस सेंड करना होता है, ठीक है। और यहाँ पर तुमको कोचिंग नहीं मिलती है। तो ये दोनों में मेजरली अंतर है, इससे ज्यादा कुछ अंतर है नहीं। प्लस ओरल कोचिंग की जो मैं तुम लोगों को गाइडलाइंस बताया हूं ना, तुम अपने चैप्टर में विजिट करो जाके, जो तुम्हारे घर के पास अगर चैप्टर है तो वहां जाके ना जो भी वहां के हेड होंगे उनसे आप एक बार बात कर लो, ये मेरी रिकमेंडेशन है। क्यों बोल रहा हूं ऐसा, आप खुद ही जाओ बात करो, और जब सारी बातें उनसे फेस टू फेस करोगे ना तुमको चीजें कुछ क्लियर होगी, ठीक है। तो तुम जाके उधर बात कर लेना अगर तुम ओरल कोचिंग लेने जा रहे हो तो, और अगर पोस्टल कोचिंग लेने जा रहे हो तब तो कोई बात ही नहीं है, पोस्टल में मैं जो तुमको बता दिया वही सारी गाइडलाइंस है। ओरल के लिए तुम उनसे जाके पूछ सकते हो, ठीक है, कि सर ऐसा ऐसा है, क्या गाइडलाइंस है आप हमें बता दो, तो फिर वो आपको बता देंगे, वो आपके चैप्टर के जो भी हेड होंगे, ठीक है। तो ये चीजें थी बस, ज्यादा कोई इसमें ऐसा एज सच मेजर डिफरेंस नहीं है ओरल और पोस्टल में, पर तुम लोग कंफ्यूज होते हो तो इसलिए मैं सोचा एक वीडियो बना के तुमको बता दूं। तो that is all for this video guys. Hope तो तुमको वीडियो थोड़ी सी लगी कि हाँ थोड़ा सा हम लोगों का डाउट क्लियर हो गया, जिनका भी डाउट था ये, ठीक है। तो अगर हुआ तो लाइक कर दो वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।